साल का पहला सूरी ग्रहन इस बार 20 अप्रेल को लग रहा है तो वही हिंदू पंचांग के मुताबिक बैसाक माह के किष्ण पच्च की आमावश्या तिथी को पहला सूरी ग्रहन लगेगा सूरी और चंदर ग्रहन हर वर्स लगते हैं जहां बेज्ञान इसे खगोली घटना मानता है तो जोतिस इसे आसूभ मानते हैं जोतिस आस्तर द्वारा सूरी ग्रहन में धार्मिक कारे नहीं किये जाते सूरी ग्रहन लगने के बश्यात मठ मंदिरों के कपाट भी बंद कर दिय यह जाते हैं इतना ही नहीं ग्रहन लगने से राज पर भी इसका प्रभाव देखने को मिलता है आज हम आपको इस रिपोर्ट में बताएंगे आखिर सूरिग्रहन लगने के दिन किन-किन रास्यों के लिए भयानक सावित होगा तो चलिए जानते हैं कहीं आप भी तो नहीं है आप्रेल को प्राता सात बच कर चार मिनिट पर लग रहा है जो मध्यान बेला कि बाराय बच कर तीस मिनिट तक रहे गा धार्मिक मानेताओं के अंसार यह ग्रहनकाल भारत में दिखाई नहीं देगा कैन तो इसका प्रभाव सभी लोगों पर पड़ेगा मेश रासी के जातकों के लिए यह ग्रहनकाल अत्यंत समवेदन सील है सभी भाई बहनों को चाहिए कि इस सूर ग्रहनकाल में आदत हरदयस्त्रोत अथवा विशुन सहस्त्र नाम का पात करें सावधानी पूरवक रहें मंदर में प्रवेश ना करें घर में रखी प्रतिमाओ को ढख दें ग्रहनकाल के दौरान कोई भी चीज का सेवन न करें यादी विवस्ता हो तो तुलसी का पत्र डाल कर रखें फिर सेवन कर सकते हैं